हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
साँचोर से बड़ी खबर, विधायक विश्नोई आमरण अनशन पर। साँचोर क्षेत्र के किसानों से जुड़ी विभिन्न मांगों के कई समय से लंबित रहने पर आखिरकार विधायक आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर किसानों के साथ उपखंड कार्यालय साँचोर पर बैठ गए हैं। इस घटनाक्रम में कल ही विधायक ने राज्यपाल महोदय व सरकारी के उपखंड अधिकारियों के जरिए ज्ञापन देकर सूचित किया कि वर्ष 2017-18 का कृषि आदान अनुदान राशि दोनों उपखंडों में अब तक किसी को नहीं दी गई है। किसानों ने बैंक खाता संख्या पटवारी हल्का को समय पर ही उपलब्ध करवा दिया था, परंतु 2015-16 का कृषि आदान अनुदान राशि किसानों को खाता संख्या के अभाव में नहीं मिली थी। जिलाधीश जालोर ने शेष राशि वापस सरकार के खाते में जमा करवा दी। वह कहा कि जिन किसानों को 2016-17 का कृषि आदान अनुदान नहीं मिला है, उन्हें अप्रैल मई में पुनः जमा रकम को उठाकर किसानों को शीघ्र भुगतान किया जाएगा, परंतु ऐसा अब तक नहीं हुआ है। उक्त कृषि आदान अनुदान राशि का भुगतान अतिशीघ्र करवाने के लिए कई बार जिलाधीश जालोर से निवेदन किया गया, परंतु अभी तक कोई कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी है। यह स्थिति कृषि आदान अनुदान राशि 2017-18 की बनी हुई है। साँचोर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।